हेलो एवरीवन मैं हूँ सच्चीन और आप सबका बहुत-बहुत स्वागत है मेरे इस YouTube चैनल पे और आज के इस क्लास में हम लोग एक image slider बनाएंगे जावा स्क्रिप्ट, HTML और CSS का मदद से देखिए यहां पे मैंने एक फोल्डर बनाया है और इस फोल्डर को मैं अपना टेक्स एडिटर में खोल के रखा हूँ और यह जो फोल्डर है फोल्डर के अंदर में देखिए तीन image है image 1, image 2, image 3 नाम का और एक HTML फाइल भी मैंने यहां पे बना के रखा है तो सबसे पहले हम लोग HTML का कोडिंग करेंगे यहां पे तो यहां पे इसको मैं जल्ली से कर लेत हूँ देखिए यह बेसिक आपका HTML कोडिंग जो था उसको मैंने लिखा उसके बाद यहां पे देखिए हम लोग एक डीव लेंगे और इस डीव में क्लास लेंगे डीव का क्लास जो नाम रहेगा वो मैं यहां दे देता हूँ कॉंटेनर ठीक है और इसके अंदर में फिर एक डीव में ले रहा हूँ डीव डॉट इसका नाम मैं दे देता हूँ आपका के में चारी सहिंगि' इमेज करने के लिए मेंज करना पड़ता है और सोर्स में इमेज का जू नाम होता है वह लिख나 होता है तो वह वो भी मैं odor दिख देता हूं image one dot png ठीक है और उसके बाद यहां से इसको हम लोग हटा देते हैं ऐसे करते हैं अब एक CSS फाइल हम लोग बनाएंगे तो यहां पर चलते हम लोग एक काम करेंगे इसको पहले तीन image हम लोगा ना इसको copy करता हूं मैं और फिर paste कर देता हूं और फिर paste कर देत ठीक है इस तरह से यहां पर इसका नाम जो रहेगा यह आपका 2 कर दूँगा और यहां पर इसका जो नाम है इसको मैं 3 कर दूँगा ठीक है ना यह आपका 123 इस प्रकार के और अगर अभी हम लोग जाएंगे यहां पर इसको refresh करेंगे तो देखिए एक हमारा image one एक image two और एक image three यह आ गया है ना कब css फाइल कर लेते हैं इसका नाम हम लोग दे देते है style.css और इसको यहां पर हम लोग लिंक कर लेंगे html फाइल में तो उसके लिए यहां पर मैं simple लिखूँगा link फिर आपका real equal to style.css फिर यहां पर एक रिफ्रेंस और फिर आपका फाइल का नाम देना होता है यहां जैसे मेरा फाइल का नाम है style.css तो मैंने यहां पर style.css दिया है अब यहां पर जाएंगे हम लोग और सबसे पहले तो मैं आपको image जो है उसका height कम करके यहां दिखा द और उसके बाद में जो height है इसका इसको मैं भी फिलाल के लिए यहां पर 350 pixel लिख रहा हूं बाद में इसको 100 pixel करतेंगा फिलाल यहां देखने के लिए अगर हम लोग इसको refresh करते हैं देखिए अभी यहां पर image दीख रहा होगा हम लोग का किनो image दीख रहा है इसका size जो है व तो इसमें भी हम लोग कुछ coding कर लेते हैं यहां पर पतला भी style दे देते हैं ठीक है तो इसमें हम लोग क्या करेंगे डिस्प्ले इन लाइन ब्लॉक करेंगे इसका हम लोग ठीक है और उसके बाद में इसका white जो रहेगा वह हम लोग 100% देंगे और उसके बाद में इसका जो height है वह हम लोग देंगे यहां पर 350 पिक्सल और उसके बाद में इसका जो position है वह हम लोग रखेंगे relative और इसके बाद में इस नहीं रखते है अभी बाद में जैसा जरूरत होगा हम लोग देंगे फिर और क्या था हमारा images था तो images में हम लोग जाएंगे मतलब यह रहेखे images वाला class जो था images नहीं image वाला class इसका भी हम लोग design कर लेते यहां पे इसमें हम लोग क्या करेंगे करदा तो है यहां पे हम लोग वाइट देना है इसका तो वाइट जो रहेगा वह यहां पे 100% रहेगा और इसका height जो रहेगा एक चाइज इसटी हाइट वह भी हम लोग यहां पर हैंडड़ परसेंट ही दे देते हैं ठीक है और पोजीशन जो रहाएगा वह हम लोग एब्सुलूट कर देंगे इस बर मैं आपको दिखा देता हूं यहां पर हम लोग देखेंगे तो देखे इस प्रकार से अभी यहां प अब आपको देखेंगे और जैसे ही मैं पोजीशन एप्सुलूट कर दूंगा तो क्या होगा सब इमेज उपर आ जाएगा है ना तो यहां पर मैं लिख देता हूं पोजीशन और यहां पर पोजीशन जो होगा वह आपका रिलेटीव के वज़ाए मैं यहां पे एब्सुल इमेज 2 इमेज 2 के नीचे में है आपका इमेज 1 ठीक है अब क्या करना है हम लोग इसका ओपसिटी जो रहेगा वह हम लोग जीरो कर देगे ठीक है तो ओपसिटी जीरो करने पर क्या होगा कि यहां पर देखिए अगर मैं इसको रिफ्रेश कर दूं तो कुछ भी नहीं लिखाना है तो इसके लिए क्लास यहां पर बनाएंगे इस क्लास का नाम मैं देदेता हूं एक्टिव और उसके बाद में यहां पर मैं क्या करूँगा इसका ओपसिटी जो रहेगा वह मैं कर दूँगा वन ठीक है और थोड़ा से ट्रांजीशन इसमें अप्लाई करते हैं तो यहां पर transition लेता हूं मैं और transition जो रहाएगा वह opacity के उपर apply करना है ना यहां पर opacity लिखेंगे और 2 seconds timing देंगे और जो time function है वह हम लोग इसमें erase in out use करेंगे ठीक है हो गया अब कर अब यहां पर कैसे apply होगा जावा script का मदद से हम लोग क्या करेंगे यह जो class है हमारा image इसमें हम लोग इसको change करवाएंगे यहां पर जो active class है जैसे कि अभी यहां पर active मैं लिख दिया हूं तो क्या होगा कि यह जो image है ना हमारा पहला वाला जो image है यह अब display होगा अगर मैं refresh कर दो देखिए पहला वाल जब active जो रहेगा यहां से हटके यहां से यह active हटके यह next वालग में अगर चल जाता है प्रोग्राम करेंगे हम लोग उस प्रकार से तो क्या होगा one के बज़ाए वो क्या दिखेगा आपका two आएगा देखिए है ना उसी प्रकार से अगर यहां पर फिर यह जाएगा आपक और यहां से यह हट जाएगा अगर तो देखिए तो यहां पर इस प्रकार से तो ठीक है तो हम लोग क्या करते सबसे पहले तो यह जो active class है इसको हम लोग क्या करेंगे इसको हम लोग one में ही रखेंगे 程 कि यह आं कि यहीं पर रखते हैं मैं और उसके बाद में इसको हम लोग refresh कर देता है यह तिस दीकार आपका चली है अब हम लोग क्या करेंगे जावा स्कृक्शर का फाईल बनाएंगे तो यहां पर हम लोग क्लिक करते हैं और यहां पर हम लोग यह तो जावास्क्रिप्ट का फाइल बनाएंगी जिसका नाम में दे रहा हूं code.js अब इसको भी यहां पर लिंक करना है HTML फाइल में तो यहां पर हम लोग क्या करेंगे स्क्रिप्ट लिखेंगे और फिर src और फिर फाइल का नाम जो था जावास्क्रिप्ट फाइल का नाम यहां लिख देंगे code.js हो गया ठीक है यहां पर जावास्क्रिप्ट पर code लिखते है सबसे पहले एक variable हम लोग बनाएंगे और इस variable का नाम मैं image दूंगा और उसके बाद मैं यहां क्या करूंगा document.curieSelector all ठीक है तो इसका मदस से हम लोग क्या करेंगे कि dot image नाम का जितना भी class है ना वो पूरा यहां हम लोग collect कर ले रहे हैं आपका image यह सारा जो रहेगा इस variable में आपका store हो जाएगा ठीक है image नाम का जो variable है उसके बाद में हम लोग क्या करेंगे हम लोग एक function बनाएंगे function में क्या करेंगे हम लोग function का नाम देना होगा तो यहां पर function का नाम जो है मैं दे देता हूँ slide यह function का नाम मैं दे दे रहा हूं उसके बाद मैं curly bracket open close और यहां पे भी एक variable हम लोग बनाएंगे और इस variable का नाम जो है वो मैं दे देता हूं active और equal to और यहां पे मैं लिकरा हूं document.curieSelector क्या होगा कि एक ही वो select करेगा ठीक है curieSelector all क्या होता तो पुरा collection मिल जाता है और यहां पे हम लोग dot active नाम का जो class रहेगा उसको हम लोग ले रहे हैं dot active तो dot active बोलने से देखे क्या होगा कि अगर हम लोग यहां जाके देखे तो यह वाला element देखे और उसके बाद में फिर क्या होगा उसके बाद में यहां अगर जाओ और यहां पे मैं लिख हूं अगर जैसे कि क्या नाम है वेरिबल का active dot class list dot remove ठीक है और remove हम लोग कौन से क्लास को remove कराना चाहते हैं यहां पे active को remove कराना चाहते हैं ठीक है जो active class है अभी वो इसको remove कर देगा है ना और साथी साथ यहां पे देखिए मैं function को call करता हूं function का नाम जैसे है slide so slide so bracket open close यहां पे अंगर हम लोग function को call कर ले और एक बार यहां जाए और अगर हम लोग इसको refresh करते हैं और देखिए यहां पे हट गया क्यों हटा वो भी मैं आपको दिखाता हूं देखिए अब भी इसको मैं एक बार refresh करता हूं और भी म्र mons आड लिए क्यों हट जा रहा है क्या है क्योंकि वह जो लागत एक्टिव क्लास उसको हम लोग क्या करवा दे रहे देखिए रिमूब करवा ले ले classlist.remove क्या करेगा वो class को हटा देगा देखिए यहां पर हम लोग क्या किये थे query selector का मदद से हम लोग की a div को select किये थे यह पहला div है यह पहला div कैसे select होगा क्योंकि यहां पर active हम लोग लिखेंगी active.next element sibling active.element sibling इसे क्या होगा मैं समझाओंगा उसके बाद में यहां पर क्या करेंगे हम लोग active.next element sibling.class list.add ठीक है और फिर bracket और bracket के अंदर में हम लोग क्या करेंगे कि यहां पर हम लोग इसको active करवा देगे इसको हम लोग क्या करवा दे रहे है active करवा दे रहे है अगर एक बार जाएंगे हम लोग और इसको रिफ्रेश करेंगे करते हैं देखिए क्या हुआ इसको हम लोग फिर से देखिए यह आपका चेंज हो रहा है वन चेंज होके आपका टू हो जा रहा है वन चेंज होके यह आपका टू हो गया है है और अगर यहां पर हम लोग देखे तो देखिए यहां पर active जो ट्लास था यहां पर यह इसमें इस पर फिर गाट सब्सक्राइब हो जा रहा है कि यह हम लोग क्या करेंगे पिया है यहां पर यहां पर हम लोग कर रहे हैं एल्स अगर आधर नहीं लिखते है ठीक है हम लोग यहांपे क्या करते है कि यहांपे सैटइर्वेम अगर हम लोग लिखते हैं और सेट इंटरर्वेमल में हम लोग यह function को कॉल कराते है servi oh और ॹ्लाइड तो उसके बाद यहां पर पुछ टाइम देटा है इस तरह है तो यह क्या होगा कि इतना टाइम में तो बार बार वो रिपीट कर वाएगा तो यह हम लोग का function repeat होता है तो क्या होगा कि इसको में अगर रिप्रेश कर देब यह के आगे कि यह फंक्षन तो आपका रिपीट नहीं हो रहा है में हुआ है ना देखिए फाइब सेकेंड में फंक्षन आपका रिपीट हो रहा है और देखिए यहां यहां ध्यान से देखिए देखिए यह हट जा रहा है अलग चीज है लेकिन अगर मैं इसको रिफ्रेश कर दूँ एक बार एक बार मैं रिफ्रेश कर दूँ और उसके बाद अगर मैं दिखा हूँ आप लोगों को तो देखिए यहां पर यहां चले है और उसके बाद अब यह यहां आएगए देखिए इससे क्राइबुत ठीग है ना उसके बाद में क्या हो जा रहा है कि हड जा रहा है और Online ऐरर आ जा रहा है यहां पे फिर टो क्या करें गया कैNow कि उसके लिए हम लोगं एक कंडिशन थे ऐसा होगा ठीक है और नएट तो फिर छोग का और else में फिर क्या होगा कि यहां पर हम लोग उपर में जो image लिये हम लोग image और फिर 0 खीक है और उसके बाद में फिर हम लोग क्या करेंगे dot classlist dot add करवादेंगे क्योंकि हट जा रहा है हट जाने के बाद वो काम नहीं करेगा तो इसको हम लोग फिर से क्या करा दे रहे कि उपर वाला element में हम लोग add करवा देगा अब फूरा program समझेए पूरा program में क्या होगा कि देखिए सबसे पहले हम लोग वहाँ एक्टिव लिखे है ने क्यूरी सेलेक्टर जो रहेगा यह उसको यहां से grab करेगा ठीक है उसके बाद क्या होगा कि यहां से वह एक्टिव को हटा देगा replace कर देगा remove कर देगा replace ने remove कर देगा और फिर इफ वाला condition में क्या होगा active.net next element sibling वह उसके बाद में जो है वो next वाला जो उसका sibling element है ना उसमें वह active को add कर देगा ठीक है यह चलते रहेगा process और जैसे यह process खतम होता अगर हम लोग इसको जाता है तो एक्टिव में फिर सी एड कर देगा तो फिर सी यह वाला process शुरू हो जाएगा और यह function को बार बार repeat करवाने के लिए हम लोग सेट इंटर्वेल में क्या करना पड़ता कि function का नाम देना होता है और उसके बाद में कितना देरी में function को आप repeat करना चाहते है वो time यहां पर देना पड़ता है अगर हम लोग इसको जाएंगे फिर से यहां पर और इसको इपर refresh करके दे पहले हमारा image one display हो रहा है यहां पर यहां चले चाहिए फिर एक्टीव यहां चले जिया और उसके बाद में जैसे एक्टिव खतम होगा तो अटमेटिक क्या हो रहा कि आपका एक्टिव वन में फिर से वह एक्टिव क्लास आ जा रहा है एल्स वाला पार्ट से और फिर इफ फन्क्षन रिपीट हो रहा है तो फिर सोषी तरह से ओगा और फिर जैसे खतम होगा यह वाला इफिव खताप्व बángठिव पोंड पर यहां पर आजाएक और इस प्रकार से हमारा एक के बार एक इमेज आएगा और जाएगा आएगा और जाएगा ठीक है अगर आप लोगों को मेरा अच्छा लगा हो आप लोगों को इमेज स्लाइडर समझ में आया हूँ आप लोग इमेज स्लाइडर किस तरह से हम लोग HTML, CSS और JavaScript यूज़ करके बना सकते हैं मेरे इस वीडियो को लाइक करिएगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलिएगा